छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस को लगभग सात पेज का पत्र लिखा है, जिसमें ये आरोप लगाते हुए कहा कि उन्हें फंसाने के लिए गहरी साजिश रची गई है। इस मामले में डिप्टी सीएम अरूण साव ने पलटवार करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ की जनता के साथ पाँच साल में जो अनाचार हुआ है, उन चीजों का जवाब देने के बजाय हमसे जवाब मांग रहे हैं। केंद्रीय एजेंसियों पर प्रश्न चिन्ह उठाना उनकी आदत रही है। केंद्रीय एजेंसियां निष्पक्ष होकर कार्रवाई कर रही है। कांग्रेस 27 सितंबर से छत्तीसगढ़ में न्याय यात्रा निकालेगी के सवाल पर डिप्टी सीएम अरूण साव ने कहा, कांग्रेस पर तंज कसा और कहा कि छत्तीसगढ़ तेज गति से आगे बढ़ रहा है, कड़े और बड़े निर्णय लेकर सरकार काम कर रही है। पाँच साल में छत्तीसगढ़ का कोई वर्ग नहीं था जिससे अन्याय ना किया हो। कांग्रेस नेताओं के मुंह से न्याय की बातें शोभा नहीं देती। कांग्रेस ने 75 सालों में देश के साथ न्याय नहीं किया है।
पिछले पांच साल में छत्तीसगढ़ की जनता के साथ जो उन्होंने अन्याय अत्याचार किया है, छत्तीसगढ़ के साथ किया है, आज वो उन चीजों का जवाब देने के बजाय जवाब मांग रहे हैं, प्रश्न लगा रहे हैं, ये उचित नहीं है। केंद्रीय एजेंसियां और संवैधानिक संस्थाओं पर प्रश्न चिन्ह उठाना ये कांग्रेस की आदत रही है। जब भी उनके प्रतिकूल कोई बात होती है तो संवैधानिक संस्थाओं पर प्रश्न चिन्ह उठाना ये कांग्रेस की आदत रही है। वास्तविकता ये है कि आज केंद्रीय एजेंसियां निष्पक्ष होकर अपनी कार्यवाहियां कर रही है। जिस कांग्रेस पार्टी ने पिछले 75 सालों में देश की जनता के साथ, देश के साथ अन्याय किया हो, उसके मुंह से न्याय की बात शोभा नहीं देती है। पांच साल कांग्रेस की सरकार थी, छत्तीसगढ़ का ऐसा कोई वर्ग नहीं जिसके साथ कांग्रेस पार्टी की सरकार ने अन्याय न किया हो। और आज इनके मुंह से न्याय यात्रा की बात शोभा नहीं देती है। हमारी सरकार पिछले नौ महीनों में जिस प्रकार से जनता की इच्छा और आकांक्षाओं के अनुरूप काम कर रही है, जिस प्रकार से कड़े और बड़े निर्णय लेकर हमारी सरकार काम कर रही है, आज छत्तीसगढ़ में जिस तेज गति से आगे बढ़ रहा है, हर वर्ग के लोगों के हित में हमारी सरकार काम कर रही है, चाहे माताएं बहनें हों, युवा हों, हर वर्ग के लिए हमारी सरकार प्रतिबद्धता से तेज गति से काम कर रही है। मोदी की एक एक गारंटी पूरा करने का काम कर रही है। राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति ठीक करने के लिए लगातार कड़े और बड़े निर्णय लिए जा रहे हैं।